ओके, तो कुछ दिनों से इंस्टाग्राम रील पे ये वाइप स्लाइड वाली वीडियो जो बहुत ही तेजी से वायरल हो रही, ये जो स्लाइड इफेक्ट है इसे बहुत कोई अपने रील वीडियो में यूज़ कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में आपको दिखाऊंगा आप इस तरीके का इफेक्ट को कैसे क्रिएट कर सकते हो, अपने वीडियो के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, वो भी बहुत ही ईजी स्टेप में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना एंड अब अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वाइप स्लाइड इफेक्ट वाली वीडियोस को हम एडिट करने वाले हैं capcut एप्लीकेशन में। एंड capcut के बारे में आपको एक चीज़ पता होगा, इसे यूज़ करने के लिए हमें किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे आपको एक सिक्योर वीपीएन सजेस्ट करता हूँ, ये सही से वर्क करता है। ओपन करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है, कनेक्ट हो जाओगे। Then उसके बाद capcut को ओपन करना है एंड न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे सिंपली सा अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेना। तो ये हमारा रॉ वाली वीडियो, तो इसे सेलेक्ट करते हैं एंड ऐड कर लेते हैं। वीडियो हमारी यहाँ पे ऐड हो चुकी है, ठीक है। देख सकते हो कोई इफेक्ट इसमें नहीं है। तो चलो इफेक्ट हम अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो इफेक्ट अप्लाई करने के लिए सिंपली से हमें इफेक्ट के ऊपर जाना होगा एंड बॉडी इफेक्ट के ऊपर जाना होगा। और उसके बाद देखो मैं इफेक्ट आपको बता देता हूँ, ठीक है। क्लोन में आ जाओ और यहाँ पे आपको दो इफेक्ट मिलते हैं, एक क्रॉस शिफ्ट जो कि इसमें भी थोड़ा थोड़ा ठीक ठाक लगता है, ये पूरा अच्छा नहीं लगता है। एक हमें मिलता है एपरेट, तो ये वाला ज़्यादा बढ़िया है, एपरेट टू को सेलेक्ट करना एंड उसके बाद डन करना, ठीक है। अब हमें इफेक्ट तो पता चल गया, लेकिन इस इफेक्ट को यूज़ करने का ना कुछ स्टेप होता है, वो स्टेप्स को भी आप ज़रूर से देख लो, ठीक है। ऐसा नहीं कि इफेक्ट पता चले छोड़ो भाई अब इस वीडियो को छोड़ते हैं, ठीक है। नहीं, इसे यूज़ करने के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं, उन्हें आप देख लो आराम से, ठीक है। जब भी आप इस इफेक्ट को अप्लाई करो ना तो ये पूरा वीडियो में नहीं होना चाहिए। जैसे कि अगर मैं इसे पूरा वीडियो में अप्लाई कर दूं तो आप देख पाओगे वीडियो उतना बढ़िया नहीं लग रहा है। और साथ में यार ये इफेक्ट क्या हो रहा है, मतलब कि हमारे ऊपर से आ रहा है, जबकि ये बैकग्राउंड में चलना चाहिए ये वाला इफेक्ट। और आप यहाँ देख सकते हो कि हमारे ऊपर से आ रहा है, तो ये भी मीन्स कैसे ठीक करेंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो आप देख सकते हो ये पूरा वीडियो पे अप्लाई करने से उतना बढ़िया नहीं लग रहा है, तो हम क्या करते हैं ना, कुछ कुछ पार्ट में अप्लाई करते हैं। तो मैं सबसे पहले इसे छोटा कर लेता हूँ, थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और उसके बाद इसे देखते हैं कि कहाँ अप्लाई करने से ज़्यादा बढ़िया लगेगी। तो ये फर्स्ट वाला सीन हट जा रहा है और दूसरा वाला सीन पे थोड़ा हम बाहें फैलाई जा रही है, तो ये ज़्यादा बढ़िया लगेगी, ठीक है। तो सिंपली सा यहाँ पे इसे ऐड करते हैं एंड जितना दूर तक ये बाहें फैला के रखे हुए हैं उतना दूर तक इसे हम रख लेते हैं, ठीक है। तो इतना दूर तक रख लेता हूँ। ओके, तो इस तरीके से करके आपको कुछ कुछ पर्टिकुलर जगह पे हैं जहाँ पे देखने में बढ़िया लगे वहाँ पे ऐड करना होता है। और उसके बाद फिर से अगर मैं यहाँ लास्ट में भी ऐड करके दिखाऊँ, ये जो हाथ यहाँ पे उठा रहे तो ज़्यादा बढ़िया लगेगा, ठीक है। तो फिर से बॉडी इफेक्ट के ऊपर जाते हैं, क्लोन वाले सेक्शन में जाके एपरेट टू को सेलेक्ट करके डन कर दें एंड ये पूरा हाथ उठा के ही पूरा वीडियो को लास्ट तक किया जा रहा है, तो बढ़िया लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आपको ये कुछ कुछ पार्ट्स में अप्लाई कर लेना होगा। अप्लाई हो जाए then उसके बाद इसे अपने बैकग्राउंड में भेजने के लिए, ये वाले इफेक्ट को बैकग्राउंड में भेजने के लिए अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना और लास्ट में आने के बाद आपको एक कॉपी का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करोगे then एक यहाँ पे देख सकते हो ये कॉपी हो गया हमारा वीडियो। तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और स्क्रॉल करने के बाद ना यहाँ पे आपको एक ओवरले का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करना, ये ओवरले आ गया। अब इसे पूरा स्टार्टिंग में कर देना है और इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट आपको एक यहाँ पे कटआउट का ऑप्शन मिलेगा, इससे होगा कि आपका बैकग्राउंड हट जाएगा, ठीक है। तो कटआउट के ऊपर जाएंगे, रिमूव बैकग्राउंड को सेलेक्ट करेंगे और बैकग्राउंड हट जाए, देन उसके बाद आप इसे देख पाओगे। मैं इसे प्ले करके आपको दिखाता हूँ। वो जो इफेक्ट हमारे ऊपर आ रहा था अब वो इफेक्ट पीछे में चल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हो। सो ये एक चीज़ हो गया। अब उसके बाद ना जब भी आप इस इफेक्ट को यूज़ करो तो वहाँ पे एक और चीज़ आप ध्यान रख सकते हो, जैसे कि ये इफेक्ट हम यूज़ करें तो इसके पहले ना कोई इफेक्ट और आ जाए, जैसे कि सेक इफेक्ट, फ्लैश इफेक्ट या फिर कोई ग्लो इफेक्ट या फिर लेंस ब्लर इफेक्ट, इनमें से किसी एक इफेक्ट को अप्लाई करोगे ना तो वीडियो और भी ज़्यादा बढ़िया लगेगी, ठीक है। तो वीडियो इफेक्ट के ऊपर हम जाते हैं एंड इस बार मैं सेक इफेक्ट को अप्लाई करता हूँ। एक विब्रेशन फ्लैश करके मिलता है जो कि सेक इफेक्ट और फ्लैश इफेक्ट दोनों हमें प्रोवाइड करता है ये वाला, ठीक है। तो इसे सेलेक्ट करते हैं एंड डन करते हैं और सिर्फ थोड़ा सा स्टार्टिंग में हमें रखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसे रखता हूँ और उसके बाद इसका जो ऑब्जेक्ट है ना इसके ऊपर क्लिक करके इसे ऑल वीडियो कर देना एंड डन करना, ठीक है। देन उसके बाद आप देख पाओगे ये थोड़ा बढ़िया लग रहा है बट कुछ ज़्यादा ही छोटा होगी, <laughs> ठीक है। अब बढ़िया लग रहा है, ओके। इसी तरीके से यहाँ पे भी इसके स्टार्टिंग में भी हम जाते हैं और इस बार मैं लेंस ब्लर इफेक्ट अप्लाई करना चाहूँगा तो यहाँ से हेलो ब्लर को सेलेक्ट करते हैं एंड डन करते हैं और स्टार्टिंग वाले पार्ट में सिर्फ रखेंगे। फिर से ऑब्जेक्ट के ऊपर जाएंगे, ऑल वीडियो को सेलेक्ट करेंगे एंड डन करेंगे। देन उसके बाद आप वीडियो देख पाओगे हमारी वीडियो काफ़ी अच्छे तरीके से बन चुकी है, ठीक है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे भी ये वाला ब्लर इफेक्ट ऐड करने के बाद ये इफेक्ट आ रहा है तो बढ़िया लग रहा है देखने में, ओके। तो इस तरीके से आप ये वाला इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हो अपनी वीडियोज़ के ऊपर, अपनी वीडियोज़ के ऊपर, बाइक वाली वीडियो हो, कार वाली वीडियो, कोई भी वीडियो हो, बट हाँ कोई ना कोई पर्सन जरूर रहना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये बॉडी इफेक्ट है तो कोई आदमी रहेगा तभी ये इफेक्ट काम करेगी। अगर सिर्फ गाड़ी वहाँ से आ रही होती तो नहीं काम करती ये वाली इफेक्ट है, ठीक है। अब ये हो गया। देन उसके बाद ना एक और इफेक्ट बहुत ही ट्रेंड पे, आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। बॉडी इफेक्ट में आप जाओगे तो यहाँ पे आपको क्लोन वाले सेक्शन में ही एक इफेक्ट मिलता है, ये वाला, इसका क्या नाम है, वॉर्टेक्स डिजॉल्व, ठीक है, ये वाला इफेक्ट मिलता है, इसे आप डन करो। और ये वाला इफेक्ट भी काफ़ी ट्रेंड पे, इसमें थोड़ा सा एडजस्टमेंट हमें करना पड़ता है तब जाके अच्छा लगता है। एडजस्ट के ऊपर जाना और ये वर्टिकल को थोड़ा कम कर देना ताकि आपकी बॉडी के आसपास ही ये इफेक्ट रहे। और उसके बाद स्पीड को भी थोड़ा कम कर सकते हैं एंड डन कर देंगे और इसे स्टार्टिंग में रखेंगे। मतलब कि ये वाला इफेक्ट भी काफ़ी ट्रेंड पे है तो इसे भी आप अपनी वीडियोज़ के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। एक एक्स्ट्रा नॉलेज समझ सकते हो मैंने दे दिया, ठीक है। तो इसे आप यूज़ करना चाहो तो करना, अदरवाइज हमारी तो काम हो चुकी, जो हम बनाना चाहते थे वो हमारा बन चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से इसे एडिट करना। अब एडिट हो जाए देन उसके बाद मैं आपको बेस्ट एक्सपोर्ट सेटिंग बताता हूँ। आप एक्सपोर्ट वाले सेक्शन के ऊपर जाओ और इसे थाउजेंड एटी में ही रहने दो और इसे पूरा सिक्स सिक्सटी एफ पी एस कर दो, ठीक है। आप फोर के करो ना करो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट सिक्सटी एफ पी एस से ज़रूर से करना, क्योंकि जो मोशन होता है ना वो सिक्सटी एफ पी एस में ज़्यादा अच्छे से रहता है, ठीक है। अब उसके बाद एक्सपोर्ट कर देना। तो इस तरीके से ये वीडियो को बनाया जाता है। आई होप आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।